कैसा रहेगा 2021 धनु राशि वालों? किस्मत बदलने जा रहा है आपका नए साल में। जीवन में पहली बार, जीवन में पहली बार धनु राशि वालों को 2021 में मिलेगा 5 वरदान। अब आपका बुरा वक्त गया समझो, अब एक अच्छा समय, एक नई कहानी लिखने का समय आ गया है। मित्रों, अगर आप अपने भविष्य के बारे में पर्सनली मुझसे अपनी जन्म कुंडली अथवा हस्तरेखा के अनुसार जानना चाहते हो तो आप मुझसे मेरे WhatsApp number seven zero six two seven five seven double nine six पर संपर्क कर सकते हो, जिसमें फीस मात्र तीन सौ, पाँच सौ, सात सौ और ग्यारह सौ रुपये की है, जिसमें जानकारी आपको आपके बारे में सब कुछ प्राप्त हो जाएगी।
अगर आप हर जगह से परेशान हो चुके हैं, आपके जीवन में आपका ऐसा लग रहा है कि भविष्य अब अंधकार हो तो अपने भविष्य के बारे में जानने के लिए एक बार जरूर संपर्क करें जन्म कुंडली विशेषज्ञ से, जाने अपने भविष्य की हर बात हाँ, WhatsApp number seven zero six two five.
आइए वक्त को बर्बाद किए बिना सीधा पॉइंट टू पॉइंट बात करते हैं और जानते हैं कि धनु राशि वालों के लिए आने वाला वर्ष 2021 कैसा रहने वाला है। मित्रों, धनु Rashifal 2021 की माने तो 2021 धनु राशि वालों के लिए सकारात्मक परिणाम अधिक देने वाला होगा, अधिक ज्यादा से ज्यादा सकारात्मक परिणाम देगा। इस वर्ष के शुरुआत में ही राशि के स्वामी बृहस्पति का त्रिकोण में केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाना आप जातकों के लिए इस समय आपको सुखद व उत्तम परिणाम देगा, यह कह सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए भी समय पठन और पाठन में रुचि को और भी बढ़ाएगा। प्रेमियों के लिए यह समय शुभ संकेत दे रहा है। प्रेम के पथ पर साथी का अच्छा साथ मिलेगा। वैवाहिक जीवन के लिए भी इस समय सही है। इस समय आप कहीं घूमने का, कहीं जाने का प्लान भी बना सकते हैं। सूर्य का धनु राशि में बुध के साथ एक बुधादित्य योग बनाना धनु नौकरी पेशा वालों जातकों के कार्य क्षेत्र पर बेहतर परिणाम डालेगा, क्योंकि कार्य क्षेत्र का स्वामी होकर सूर्य का सुख स्थान में आना सुख संबंधी योग देने वाला बन जाएगा। पराक्रमेश का स्वग्रही दृष्टि पराक्रम में भी अच्छा योग बना रहा है, जिसके चलते आप कार्यस्थल पर बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे, जिससे आपके सहयोगी काफी प्रभावित होंगे। धन के लिए अच्छा समय भी है, धन लाभ भी होगा। पूर्व में किए गए निवेश से अच्छा लाभ मिलेगा। बिजनेस व करियर के मामले में भी एक बहुत अच्छा समय है ये।
सफलता आपकी कदम चूमेगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से समय आपके लिए सही है। सेहत को लेकर के अधिक चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। परंतु फरवरी का महीना कैसा रहेगा, आइए अब उसके बारे में भी चर्चा करते हैं। फरवरी का महीना भी धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि राशि का स्वामी पराक्रमेश होकर सुख स्थान में विराजमान होगा। सुख संबंधी सारी चीजों का योग भी बन रहा है। सुख के घर में चार ग्रहों का एक साथ आना एक चतुर्ग्राही राजयोग भी बना रहा है, जिससे आपको कार्य में सफलता मिलेगी। मंगल का स्वग्रही होना और धन पर में दृष्टि डालना व धनेश का होना धनु राशि के धन पक्ष में प्रचुर मात्रा में बढ़ोतरी करने जा रही है। पहला वरदान आपके लिए यह है कि ये इस वर्ष आपको धन की कमी नहीं होगी। हल्का फुल्का अगर कमी महसूस भी हुई तो अगले ही पल वो उससे दोगुना तिगुना मात्रा में आपको प्राप्त हो जाएगी। स्वास्थ्य के लिए भी ये उत्तम समय है, ये आपके लिए दूसरा वरदान है। प्रेम करने वालों के लिए तो बेहतरीन समय है, ये तीसरा वरदान है। विदेश जाने की अगर इच्छा रखते हैं तो विदेश संबंधी भी योग बन रहा है, ये चौथा वरदान है। पहली तिमाही का अंतिम महीना मार्च भी धनु राशि वालों के लिए बेहतर रह कह सकते हैं, क्योंकि राशि का स्वामी बृहस्पति का धन का स्वामी होकर पराक्रमेश के साथ पराक्रम स्थान में विराजना आपके पराक्रम में वृद्धि करेगा, जिससे आप अपने लंबित कार्यों को पूरा करने में सक्षम बनेंगे, जिसका लाभ आपको होगा। सूर्य का सूर्य का भी राशि परिवर्तन कर कुंभ राशि में आना, सुख के साथ बैठना, सुख संबंधी योग व कार्यक्षेत्र में विस्तार में आपकी सहायता करेगा। कार्यक्षेत्र वालों के लिए इस समय प्रमोशन इंक्रीमेंट संबंधी योग भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। व्यापार व बिजनेस करने वालों के लिए समय ज़्यादा अच्छा नहीं कह सकते। व्यापार भाव में राहु मंगल का अंगारक योग जो व्यापार के लिए ठीक नहीं माना जाता है। व्यापार में अधिक फायदा ना होने के कारण मन में क्रोध और कर्मचारियों में रोष की भावना होगी। क्रोध पर काबू रखने की कोशिश करें, इससे आपको लाभ मिलेगा। दूसरे तिमाही की अगर बात करें तो हालात कुछ बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। अप्रैल का महीना धनु राशि वालों के लिए राहत लेकर के आएगा। कार्यक्षेत्र वालों के लिए यानी कि नौकरी वालों के लिए कार्य में उन्नति व अधिकारियों से प्रशंसा प्राप्त होगी। इंक्रीमेंट व प्रमोशन होने की भी संभावना है। वित्तीय स्थिति में सुधार भी होने की संभावना है। पिछले कुछ समय में जो व्यापारी जातक अपने व्यापार को लेकर के तनाव में थे, उनका भी समय जो है ये बदल रहा है और उनको भी बहुत कुछ प्राप्त होने की संभावना जो है दिखाई दे रही है। व्यापार को विस्तार करने के लिए यह समय उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि शनि की दृष्टि चंद्रमा पर एक विष योग बना रहा है जो आपके सेहत पर बुरा प्रभाव डालेगा। सूर्य का राशि परिवर्तन कर मीन राशि में सुख के घर में लाभेश शुक्र के साथ बैठना, शुक्र का उच्च होना एक उच्च संबंधी योग बना रहा है। विवाहित जातकों के लिए समय सही नहीं है, परंतु आपको संयम से काम लेना चाहिए। कुछ ऐसा करने से बचें जिससे साथी विचलित हो जाए। मई का महीना धनु राशि वालों के लिए एक ऊर्जावान समय रहेगा, क्योंकि लग्न में शनि का लग्नेश होना, सूर्य का राशि परिवर्तन कर उच्च का होकर सुख के स्थान में बैठना व कार्य क्षेत्र को देखना आपके कार्य में विस्तार लाने का योग भी बना रहा है, इसलिए सावधान रहें। जून का महीना भी जो है सो धनु राशि वालों के लिए सामान्य से बेहतर रहेगा। इस माह में राशि का स्वामी गुरु का लाभ का स्वामी होकर केंद्र में बैठना व भाग्य को देखना आपके भाग्य को बनाने का काम करेगा, यानी कि भाग्य आपके आगे चलेगा। इस योग में आपको सफलता मिलने की संभावना भी प्रबल दिखाई दे रही है। मित्रों, जुलाई का समय धनु राशि वाले उन जातकों के लिए थोड़ा सा तनावपूर्ण रहेगा जो नौकरी करते हैं। इस समय आपको अपने कार्यक्षेत्र पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। इस समय कार्यक्षेत्र का स्वामी बृहस्पति बारहवें घर में एक नकारात्मक योग बना रहा है जो आपके कार्यक्षेत्र में लांछन का योग लगाएगा। विश्वसनीय व्यक्ति से विश्वासघात मिल सकता है। बिजनेस वालों के लिए समय अच्छा नहीं है। अगस्त का महीना धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि राशि का स्वामी भाग्य का स्वामी होकर के लाभ के स्थान में बैठेगा, जो धनु जातकों के बिजनेस के घर को देखेगा, जिसके चलते व्यापार एक बार फिर से रफ्तार पकड़ लेगा। इसके साथ प्रेम में प्रेम के घर को देखना व पराक्रम पर दृष्टि डालना धनु राशि के जातकों के पराक्रम में वृद्धि करेगा। चौथा वरदान आपके लिए यही है कि आपके पराक्रम में भी इस बार बहुत विशेष रूप से वृद्धि होने वाली है और बिजनेस भी आपका अच्छा चलेगा। ये पांचवा वरदान है। मित्रों, सितंबर का महीना भी धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि सितंबर के महीने में राशि का स्वामी केंद्र त्रिकोण का स्वामी होकर भाग्य में बैठे हुए हैं। भाग्य से लग्न व पराक्रम के साथ प्रेम भाव पर दृष्टि डालना शुभ योग भी बना देता है। इन सभी के लिए समय बिल्कुल सही रहेगा। धनु राशि वालों के लिए अक्टूबर का महीना सामान्य से बेहतर अच्छा रहने वाला है, सामान्य से अच्छा। इस समय कार्यक्षेत्र वालों के लिए समय करवट लेगा। पिछले समय में जो समस्याएं आ रही थी वह कम होंगी, लेकिन खत्म नहीं होंगी। लेकिन व्यापार करने वालों के लिए समय थोड़ा ज़्यादा उतार चढ़ाव वाला रहेगा, क्योंकि बृहस्पति का अष्टम में नीच का होना, शनि से पीड़ित होना धनु व्यापारियों के लिए कुछ समस्या लेकर के आ सकता है। इस समय आपको व्यापार में कुछ खास लाभ नहीं मिलेगा, जिसके चलते इसका प्रभाव आपके वित्तीय स्थिति पर भी पड़ सकता है, इसलिए सावधान रहें। चौथे तिमाही का मध्य यानी कि नवंबर का महीना भी धनु राशि वालों के लिए अच्छा कहा जा सकता है। यह समय कार्यक्षेत्र वालों के लिए काम में उन्नति का योग बना रहा है। बिजनेस और व्यापार करने वालों के लिए भी यह समय विस्तार करेगा। यदि आप नया ब्रांच खोलने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए उचित समय है। वर्ष का अंतिम दौर भी धनु राशि वालों के लिए बहुत अच्छा ही जाने वाला है, क्योंकि राशि का स्वामी बृहस्पति त्रिकोण का स्वामी होकर केंद्र पर आ जाएगा। धन पर आपकी दृष्टि होगी, परिणाम में कार्यक्षेत्र वालों के लिए भी अच्छा समय रहेगा, करियर में अच्छा ग्रोथ मिलेगा। वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा उतार चढ़ाव रहेगा, लेकिन धन के मामले में यह समय बड़ा ही उत्तम है। तो मित्रों, यही थी धनु राशि वालों की 2021 की Rashifal. इसमें हमने आर्थिक, प्रेम संबंध, करियर और परिवार सभी के बारे में आपको मिला जुला करके बताया। लेकिन हम आपको एक नई ऑडियो क्लिप देंगे जिसमें आप सुन पाएंगे कि उसमें आपका करियर कैसा रहेगा, अलग से वीडियो, आर्थिक स्थिति, प्रेम संबंध, पारिवारिक, सबका एक अलग से वीडियो आपको दिया जाएगा, जिससे आप देख करके सुन करके अपने बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।